Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम बात करेंगे एक वेजिटेबल के बारे में जो कि है Bitter Gourd यानी करेला। इस plant को लेकर हमारे काफ़ी व्यूअर्स परेशान रहते हैं कि इस पे जब भी फल बनना शुरू होता है तो वो पीला होकर झड़ जाता है। तो ऐसा क्यों होता है और इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं? सबसे पहली बात, अभी मौसम चल रहा है, अच्छा सीज़न है, आप करेला इजीली ग्रो कर सकते हैं सीड से, जो कि मार्केट में इसके सीड्स आपको आसानी से मिल जाएंगे। नहीं तो आप किसी भी सब्ज़ी वाली शॉप से या जो ठेले होते हैं सब्ज़ी के, वहाँ से कोई भी पका हुआ करेला ले सकते हैं और उनके सीड्स आप ग्रो कर सकते हैं। बहुत आसानी से ये ग्रो हो जाता है और बहुत कम देखभाल में ही आपको काफ़ी सारे करेले पौधे से मिल जाएंगे। तो देखिए, इस तरह से ये पीला होना शुरू हो जाता है और इसके काफ़ी कारण हो सकते हैं। एक कारण होता है कि आपने बहुत ज़्यादा नमी बनाई हुई है मिट्टी में, काफ़ी सौगी सॉइल है, बहुत ज़्यादा नमी हो रखी है, मॉइस्चर ज़्यादा है सॉइल में, तो ऐसा होता है। दूसरी बात, ऐसा तब होता है जब जो फल मक्खी होती है इसमें अंडे दे देती है। इस पर एक हमने एक वीडियो पहले भी शेयर की हुई है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिएगा। उसमें 1G 2G 3G cutting के बारे में भी बताया गया है, जो बेल वाली सब्जियाँ या जो फल होते हैं उनके बारे में, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। तो अभी आपको सबसे पहले तो पानी का ध्यान रखना है कि बेल में बहुत ज़्यादा सॉइल में पानी ना हो, मिट्टी में। दूसरी बात, जब भी इसमें फल बनना शुरू हो तभी आप उसको किसी न्यूज़पेपर से या किसी भी पत्तियों से आप उसको कवर कर सकते हैं, जिससे जो फल मक्खी होती है, जो फ्लाइज होती हैं एक तरह की, वो इसमें अंडे नहीं देंगी और ये पीले नहीं होंगे। क्योंकि जब फल बनना शुरू होता है तब वो बहुत सॉफ्ट होता है और उसमें फल मक्खी अंडे दे देती है, जिसकी वजह से ये पीले होकर झड़ जाते हैं। दूसरा तो न्यूट्रिशन की कमी होती ही है, जब भी खाद की कमी होगी तभी फल पीला बनकर झड़ जाएगा, पीला होकर झड़ जाएगा। तो इसीलिए फर्टिलाइज़र पर भी ध्यान रखिए। जब आपको कोई बेल फल देती है तो उसको पोषण की ज़रूरत भी होती है, तो इन फ्रूटिंग प्लांट्स में या वेजिटेबल प्लांट्स में आप गुड़ाई करके टाइम टू टाइम लगभग 20 से 25 दिन में या 30 दिन में गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट कुछ भी दे सकते हैं। तो देखिए, अभी न्यूज़पेपर नहीं था फ़िलहाल, बाहर ऐसे ही पत्तियां थीं, ये गिलोय की बड़ी-बड़ी पत्तियां थीं, इनको हमने इस तरह से एक स्टिक से, छोटी सी सीख जो होती है उससे इस तरह से इसको कवर कर दिया है फ़िलहाल। बाद में आप इसको, जैसे टाइम हो आपके पास, तो आप इसको न्यूज़पेपर से भी कवर कर सकते हैं, जिसमें अंदर ही अंदर फल सही से बनता रहेगा और पीला भी नहीं होगा और वो झड़ेगा भी नहीं। तो आप देखिए यहाँ पे ये बाहर की तरफ लगा हुआ है, तो काफ़ी लोग यहाँ से करेले को तोड़कर ले जाते हैं बिना पूछे। तो इसीलिए हम कुछ फ्रूटिंग इसकी आपसे शेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये बाहर लगा हुआ है, कोई देखभाल इसकी यहाँ पर होती नहीं है और जिसका मन करता है वो यहाँ से करेले को तोड़कर ले जाता है। तो फिलहाल इस पर काफ़ी ज़्यादा करेले आए हुए हैं, छोटी सी बेल है, बहुत ज़्यादा देखभाल हम कुछ नहीं करते हैं, थोड़ा सा गुड़ाई करके गोबर की खाद ऐड कर दिया था बस इसमें, और इसी से ही देखिए कितने ज़्यादा फल इस पर बन रहे बन रहे हैं।
तो अभी तो ये बेबी करेला है तो अभी इसको कोई नहीं लेके जाएगा क्योंकि अभी ये कच्चा है, लेकिन जैसे ही ये थोड़ा बड़ा होगा, सब्ज़ी बनाने लायक होगा, वैसे ही यहाँ से ये तोड़ कर ले जाएंगे। यहाँ पर काफ़ी सारे करेले आए हुए थे जो कि कुछ दिन पहले अभी हमने आपसे शेयर भी किए थे, जो हमने एक पत्ती में बंद किए थे, लेकिन यहाँ से वो सब जा चुके हैं। अब जो ऊंचाई पर कुछ करेले आ रहे हैं तो देखते हैं हमें मिल पाते हैं या नहीं। तो सबसे ज़्यादा आप धूप का ध्यान रखिए, कम से कम चार घंटे की धूप किसी भी सब्ज़ी वाले और फल वाले पौधे के लिए बहुत ज़रूरी है। पॉलिनेशन अगर नहीं होता है, मधुमक्खियाँ तितलियाँ नहीं आती हैं, तो आप हैंड पॉलिनेशन कीजिए, जो कि हैंड पॉलिनेशन करना हमने बताया हुआ है आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो हैंड पॉलिनेशन से ही फल जल्दी बनने लगते हैं अगर नहीं आ रहे हैं आपके पौधे पर। एक हमारे व्यूअर का कमेंट आया था कि करेले की बेल पर मेल फ्लावर्स ज़्यादा आ रहे हैं, तो उसमें आपको 1G कटिंग करनी होती है। जब आप बेल ग्रो करते हैं तो 1G कटिंग करने के बाद से फीमेल फ्लावर्स ज़्यादा आते हैं, जिससे फल ज़्यादा बनते हैं, यानी कि फल सब्जियां ज़्यादा पौधे पर बनेंगी। तो आप पॉलिनेशन का भी सबसे ज़्यादा ध्यान रखिए। क्या बात ध्यान रखनी है, मिट्टी में ओवर मॉइस्चर यानी ज़्यादा नमी ना हो। फर्टिलाइज़र आप 20 से 30 दिन में ज़रूर ऐड करें, गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट, कुछ भी गुड़ाई करके। और आप इसको ज़मीन में भी लगा सकते हैं, पॉट में भी आप 12 इंचेस के पॉट में दो बेल अगर लगा देंगे, दो बीज लगा देंगे, तो आपको काफ़ी सारे करेले आराम से मिल जाएंगे और आप बहुत सारी सब्ज़ी घर पर फ्री में ही पा सकेंगे। सनलाइट, फर्टिलाइज़र और नमी, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। साथ ही पॉलिनेशन का भी ध्यान रखना है। अगर पॉलिनेशन नहीं हो रहा है, फल नहीं रुक रहे हैं, झड़ जा रहे हैं, तो उसमें पॉलिनेशन का भी सबसे बड़ा हाथ होता है। अगर कोई सबसे आसानी से उगने वाली सब्जी है तो वो करेला है, जिसको आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करेंगे। वेस्ट कट्टे में भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं, जो प्लास्टिक बैग्स होते हैं, आटा बैग्स होते हैं, उसमें भी आप ग्रो कर सकते हैं। छोटी से छोटी जगह में ये आसानी से ग्रोथ कर लेता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइए। Thank you.